जय श्री कृष्णा दोस्तों। दोस्तों, श्री कृष्ण जन्माष्टमी का त्यौहार आने वाला है और इस त्यौहार को पूरे भारत देश में बहुत ही हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाता है और ख़ासकर हमारे इस ब्रज क्षेत्र में। इस त्यौहार पर श्री कृष्ण जी को भोग लगाने के लिए एक विशेष मिठाई तैयार की जाती है जिसे मेवा पाक बोलते हैं। तो आज वही मेवा पाक हम बनाने वाले हैं और अधिकांश भाई बहनों की यह समस्या रहती है कि यह परफेक्ट तरीके से नहीं बनती है। तो दोस्तों, आप वीडियो को पूरी ज़रूर देखिएगा और मैं आपको ऐसी ट्रिक और ऐसी टेक्निक बताने वाला हूं कि आपकी ये मेवा पाक मिठाई बहुत ही परफेक्ट तरीके से बनेगी और आज के बाद आपकी ये समस्या नहीं रहेगी कि ये परफेक्ट तरीके से नहीं बनी है। मैं आपका दोस्त जयवीर चौधरी आपके अपने YouTube channel Chefy food with Jai पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आगे आने वाली जो वीडियो हैं वो आपको देखने को मिलती रहेंगी। तो देखते हैं दोस्तों आगे वीडियो। ये मेवा पाक मिठाई बनाने के लिए दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये 50-50 ग्राम ड्राई फ्रूट लेते हैं, जिनमें काजू, बादाम, अखरोट और किशमिश और इनके साथ साथ 40 ग्राम मखाने होंगे। और इधर दोस्तों एक मीडियम साइज़ का नारियल है, उसको कद्दूकस कर लिया है। अब दोस्तों कढ़ाई में दो चम्मच घी करेंगे और इसको गर्म कर लेंगे। इसके बाद जो भी ड्राई फ्रूट है उनको हमें शैलो फ्राई करना है। तो सबसे पहले इसमें ये बादाम हम डाल देते हैं, बादाम को शैलो फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे फ्लेम को आपको मीडियम रखना है, ये ज़रूर ध्यान रखना। यदि फ्लेम हाई कर दिया तो ये काले पड़ जाएंगे, तो थोड़ा सा इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद ये काजू भी इसमें डाल दिए। तो धीरे धीरे करके ये सारे ड्राई फ्रूट इसमें डाल देंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे, जिससे ये बड़े आराम से इसमें फ्राई होते रहें। अब अखरोट भी इसमें डाल दिए, इनको भी फ्राई कर लेना है। अब ये किशमिश भी इसमें डाल देंगे और किशमिश सबसे एंड में डालेंगे, क्योंकि किशमिश ज़्यादा फ्राई हो जाती है तो बिल्कुल काली पड़ जाएंगी, जिससे जो मेवा पाक है उसका जो कलर है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो ये हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब ये ड्राई फ्रूट हैं, इनको हम निकाल लेते हैं और इनको ठंडा कर लेंगे थोड़ी देर के लिए, जिससे ये मिक्सी में दरदरे पिस जाएं। और इसके बाद दोस्तों जो मखाने हमने लिए थे वो मखाने भी इसमें फ्राई कर लेंगे। तो ध्यान रखना फ्लेम लो रखनी है और इसमें दो से तीन मिनट लगेंगे। दो से तीन मिनट में ये मखाने बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगे। और ये हाथों से मखाने को चेक कर लेंगे, तब तक हमें इन्हें फ्राई करना है। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल हाथों से टूट जाएंगे। जिस तरह से चूरा बनता है उस तरह से इनका चूरा बन जाए। तो ये मखाने निकाल लेने हैं।
तो ये आप देख सकते हैं, दो से तीन मिनट का टाइम इसमें लगता है। तो ये सारे मखाने भी निकाल लेते हैं। इसके बाद जो नारियल था, जो कद्दूकस किया था, वो पूरा नारियल भी हम इसमें डाल के और इसको भी फ्राई कर लेते हैं। तो ये सभी घी में फ्राई हो रहे हैं दोस्तों, ये ध्यान रखना, क्योंकि श्री कृष्ण जी का भोग लगाना है तो उसमें भी ये सारी अच्छी चीज़ें चाहिए। और बाकी के और भी ड्राई फ्रूट इसमें आप डाल सकते हैं। तो ये मैंने पांच ड्राई फ्रूट डाले हैं, तो इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है। अब दोस्तों मिक्सी में जो ड्राई फ्रूट हमने फ्राई किए थे उनको हम दरदरा पीस लेंगे। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना कि बिल्कुल चूरन इनका नहीं बन जाए, तो ये दरदरे पीस लेने। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें ये सारे ड्राई फ्रूट दरदरे पीस लेने हैं और इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखना आपको कि ये ज़्यादा चूरन की तरह नहीं पिस जाएं। अब इसके बाद जो मखाने हैं वो मखानों में से आधे मखाने हम बिल्कुल चूरे की तरह पीस लेंगे और आधे मखानों को हम क्रश करके डालेंगे, जिससे दोनों का टेक्सचर बहुत ही अच्छे तरीके से। तो दोस्तों इस तरह से एक कटोरी ले लेंगे और कटोरी से मखानों को क्रश कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं। और ये, ये मोटे-मोटे उसमें रहते हैं तो बहुत ही अच्छा टेक्सचर हमारी मेवा पाक का आता है। अब इनको दोस्तों एक बर्तन में कर लेंगे सभी ड्राई फ्रूट और जो भी कोकोनट हमने फ्राई किया था तो सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब ये जो मखाने हमने क्रश करके डाले थे वो भी मिक्स कर दिए। इसके बाद ये सारे जो ड्राई फ्रूट थे जो दरदरे पीसे थे उनको भी इसमें मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद दोस्तों इसमें इलायची पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा इलायची पाउडर इसमें ऐड करेंगे और थोड़ा सा इसमें दोस्तों गंगा जल भी ऐड कर देंगे, जिससे हमारे इस मेवा पाक की जो पवित्रता है वो और बढ़ जाए। तो ये आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से ये सभी मिक्स कर लेने। और अब दोस्तों इसकी चाशनी तैयार करेंगे और चाशनी हमें एक तार की तैयार करनी है। अब इसमें डेढ़ कप हम ये चीनी ऐड करेंगे और डेढ़ कप में दोस्तों लगभग 300 ग्राम के आसपास इसमें मात्रा होगी और उसका लगभग आधा इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे चाशनी बनाने के लिए ये ज़रूर आपको ध्यान रखना है, जितनी आप चीनी ऐड करोगे उसके हाफ मात्रा इसमें पानी ऐड करेंगे।
और जो भी जलेबी वगैरह हम बनाते थे तो उसके लिए जो चाशनी तैयार हम करते थे उसमें लगभग बराबर मात्रा पानी और चीनी की डालते थे, लेकिन यहाँ पे पानी की मात्रा आधी रखनी होगी, तभी हमारी मेवा पाक है वो बहुत अच्छी तरह से बनेगी। तो ये आप देख सकते हैं पाँच छः मिनट के बाद ही ये एक तार की चाशनी बनके तैयार हो गई। तो इस तरीके से उंगलियों से चेक कर लेना है। अब जो भी हमारा मिक्सचर था वो सारा मिक्सचर इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, यदि चीनी आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप गुड़ की मेवा पाक बना सकते हैं। गुड़ की मेवा पाक भी बहुत अच्छी लगती है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से बनाना चाह रहे हैं। तो दोनों ही मेवा पाक बहुत अच्छी लगती हैं। अब इधर दोस्तों एक थाली ले ली है मैंने और थाली में घी से चारों तरफ इसको लपेट दिया है, जिससे जो मेवा पाक मिक्सचर को इसमें डालेंगे तो वो चिपकेगा नहीं। अब जो भी मिक्सचर है उसको इसमें हम डाल देंगे। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छे टेक्सचर और बहुत ही अच्छे टेस्ट के साथ ये मेवा पाक बनके तैयार होगा और बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो आपको अब आज के बाद डरना नहीं है, बहुत ही अच्छी तरीके से ये बना लेना है। तो इस तरीके से चम्मच से इसको अच्छी तरह से फैला देना है चारों तरफ। तो ऐसे धीरे धीरे करके ये पूरा मिक्सचर इस तरह से फैला देंगे। अब इसको गार्निश करने के लिए दोस्तों थोड़े से पिस्ता चॉप कर लिए थे, अब पिस्ता से इसको अच्छी तरह से अभी गार्निश कर लेना है। इसके अलावा भी दोस्तों अन्य जो ड्राई फ्रूट हमने फ्राई किए थे उनसे भी इसको अच्छी तरह से गार्निश करेंगे। और ये दोस्तों यहाँ ध्यान रखना है, चार से पाँच मिनट के बाद ही इसमें कटिंग कर लेनी है और बाद के लिए आपने छोड़ दिया तो इसमें कटिंग करना मुश्किल हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं चाकू से इस तरीके से इसमें कटिंग कर लेनी है। तो चार से पाँच मिनट के अंदर करेंगे तो बहुत आसानी से हो जाएगी, लेकिन इसके बाद आपने छोड़ दिया तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो कटिंग करके इसको छोड़ देना है। जब ये अच्छी तरह से जम जाए तब इसके पीसेज इसमें से निकाल लेने हैं। तो ये आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से इसके पीस की कटिंग हो जाएगी। तो बहुत ही आसानी से बन जाती है दोस्तों। अब जो भी ड्राई फ्रूट थे जिनको दरदरा पीसा था उसमें से थोड़े से मैंने अपने मेवा पाक को गार्निश करने के लिए रख लिए थे। तो अपनी इस मिठाई को बहुत अच्छी तरह से हम गार्निश कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हो देखने में कितनी अच्छी लग रही है और इसका टेक्सचर भी आपको देखने में एकदम परफेक्ट लग रहा होगा। और उतनी ही दोस्तों ये खाने में भी टेस्टी है, क्योंकि इस मेवा पाक में पूरे ड्राई फ्रूट और ड्राई फ्रूट के साथ साथ देसी घी का यूज हुआ है। तो इसमें जो फ्लेवर है वो फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आपको लगेगा। तो ये आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से इसका पीस हमने निकाल लिया है, तो बहुत आसानी से निकल आते हैं। आधे एक घंटे आप इसको ठंडा कर देंगे तो उसके बाद इसमें से पीस निकल आएंगे। तो दोस्तों ये आज की वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और जो भी नए भाई बहन पहली बार वीडियो देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आगे भी आपको अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिलती रहेंगी। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ।